हमारी सड़कों पर कई साइन बोर्ड या होर्डिंग्स लगे होते हैं, जिन पर गलतियाँ छपी होती है। आइए गलतियों के साथ ऐसे साइन बोर्ड्स या होर्डिंग्स खोजें। आइए अब हम ऐसे साइन बोर्ड्स देखते हैं जिनमें पंक्चुएशन मिस्टेक्स हैं। आइए देखें कि इस साइन बोर्ड में क्या गलत है। यह साइन कहना चाहता है कि हम खुले हैं, यानी हमारी दुकान खुली है। यह कहने के लिए साइन होना चाहिए वी आर ओपन. साइन को थोड़ा छोटा करने के लिए वी आर का कॉन्ट्रैक्शन किया गया है, वी अपॉस्ट्रोफी आर ई। लेकिन इस साइन में वी आर के कॉन्ट्रैक्शन में एक अपॉस्ट्रोफी लुप्त है। अपॉस्ट्रोफी के बिना वी आर बन गया है वर। वर का मतलब है थे, मतलब हम खुले थे। तो आपने देखा एक अपॉस्ट्रोफी के बिना इस साइन का मतलब ही चेंज हो गया। इसलिए इसको सही करने के लिए होना चाहिए V apostrophe R E, we are open. यह साइन कहना चाहता है कि यह दुकान प्रोफेशनल साइंस बनाती है, लेकिन यहाँ साइन शब्द में एक अपॉस्ट्रोफी लगा दी गई है। अपॉस्ट्रोफी के साथ अब इस शब्द का मतलब है साइन का, प्रोफेशनल साइन का। इससे कोई मतलब निकलता नहीं है। सो, इस साइन को ठीक करने के लिए हमें इस शब्द साइन से अपॉस्ट्रोफी को हटा देना चाहिए। यह संकेत कहना चाहता है कि इस क्षेत्र में धूम्रपान की अनुमति नहीं है। No smoking in this area, no smoking. लेकिन नो के बाद एक अल्प विराम यानी कॉमा लगा दिया गया है। अब अर्थ बन जाता है नहीं, इस क्षेत्र में धूम्रपान की अनुमति है। इसलिए इस संकेत को ठीक करने के लिए नो शब्द के बाद हमें कॉमा यानी अल्प विराम हटा देना चाहिए।
Tables are for eating customers only. यह संकेत कहना चाहता है कि टेबल उन लोगों के लिए है जो खा रहे हैं, केवल ग्राहक के लिए। लेकिन इस संकेत में कोई भी कॉमा यानी अल्प विराम नहीं है, तो इस संकेत का अर्थ हो जाता है tables are for eating customers only. Table केवल ग्राहकों को खाने के लिए है। इस संकेत को ठीक करने के लिए हमें चाहिए कि हम ईटिंग शब्द के बाद एक कॉमा यानी अल्प विराम लगा दें और कस्टमर्स ओनली के बाद एक एक्सक्लेमेशन पॉइंट लगा दें। अब यह संकेत हो जाता है tables are for eating customers only. I like cooking my family and my pets. इस संकेत में कोई भी अल्प विराम यानी कॉमा नहीं है और अल्प विराम या कॉमा के बिना इस संकेत का अर्थ हो जाता है मुझे अपने परिवार और अपने पालतू जानवरों को पकाना पसंद है। इस साइन को ठीक करने के लिए कुकिंग के बाद एक कॉमा यानी अल्प विराम और फैमिली के बाद एक कॉमा यानी अल्प विराम लगा दें। तो अब इसका अर्थ हो जाएगा I like cooking my family and my pets, यानी मुझे खाना बनाना पसंद है, मेरे मेरा परिवार पसंद है और पालतू जानवर पसंद हैं। Hunters, please use caution when hunting. Pedestrians are using walking trails. यह संकेत कहना चाहता है शिकारी कृपया शिकार करते समय सावधानी बरतें। पैदल यात्री वॉकिंग ट्रेल्स का उपयोग कर रहे हैं। लेकिन इस संकेत में कोई भी पंक्चुएशन नहीं है, तो पंक्चुएशन के बिना यह संकेत कह रहा है hunters please use caution when hunting pedestrians using walking trails. शिकारी कृपया सावधानी बरतें जब वॉकिंग ट्रेल का उपयोग करने वाले पैदल यात्रियों का शिकार करें।
इस साइन को ठीक करने के लिए हमें हंटर्स के बाद एक कॉमा यानी अल्प विराम लगा देना चाहिए और हंटिंग शब्द के बाद एक फुल स्टॉप। अब हो जाएगा hunters please use caution when hunting. Pedestrians के बाद आर शब्द का उपयोग करें और ट्रेल्स के बाद एक फुल स्टॉप लगा दें। तो हो जाएगा pedestrians are using walking trails. अब पूरा संकेत हो जाएगा hunters please use caution when hunting. Pedestrians are using walking trails. शिकारी कृपया शिकार करते समय सावधानी बरतें। पैदल यात्री वॉकिंग ट्रेल्स का उपयोग कर रहे हैं। यह साइन कह रहा है teas, coffees and snacks open. Teas शब्द में एक अपोस्ट्रोफी लगा दी गई है तो मतलब हो गया टी का। कॉफ़ी शब्द में भी एक अपोस्ट्रोफी लगा दी गई है तो मतलब हो गया कॉफ़ी का। स्नैक शब्द के साथ भी यही किया गया है कि एक अपोस्ट्रोफी लगा दी गई है तो हो गया स्नैक का। टी का, कॉफ़ी का और स्नैक का, इसका तो कोई मतलब नहीं हुआ। तो इस साइन को ठीक करने के लिए हमें अपोस्ट्रोफी इस साइन से हटा देनी चाहिए और टी और कॉफ़ी को हम गिन थोड़ी सकते हैं। सो टीज, कॉफ़ीज, इसका कोई मतलब नहीं होता। टी, कॉफ़ी सिंगुलर है, प्लूरल नहीं है। सो, इस साइन को ठीक करने के लिए हमें अपोस्ट्रोफीज हटा देनी चाहिए और टी और कॉफ़ी से एस हटा देनी चाहिए। सो, यह साइन होना चाहिए टी, कॉफ़ी एंड स्नैक्स। ये साइन कहना चाहता है I love baking, my family and my friends, यानी मुझे बेकिंग करना पसंद है, मेरा परिवार पसंद है और मेरे दोस्त पसंद है। परंतु इस साइन में एक भी कॉमा यानी अल्प विराम नहीं है। तो यह साइन कह रहा है I love baking, my family and my friends, यानी मुझे अपने परिवारजन और दोस्तों को बेक करना पसंद है।
तो इस साइन को ठीक करने के लिए बेकिंग के बाद एक कॉमा यानी अल्प विराम लगा देना चाहिए और फैमिली शब्द के बाद एक अल्प विराम यानी कॉमा लगा देनी चाहिए। अगर हम ये कॉमा लगा दें तो अब हो जाएगा I love baking my family and my friends. मुझे बेकिंग करना पसंद है, मेरे परिवारजन पसंद है और मेरे दोस्त पसंद हैं। यह साइन कहना चाहता है caution pedestrians slippery when wet यानी पैदल चलने वाले यात्री सावधानी बरतें। जब यह रास्ता गीला होता है तो यह फिसलाऊ होता है। लेकिन इस साइन में कोई भी फुल स्टॉप नहीं है। तो अब यह साइन कह रहा है caution pedestrians slippery when wet यानी पैदल चलने वाले यात्री जब गीले होते हैं तो फिसलाऊ होते हैं। तो इस साइन को ठीक करने के लिए हमें पेडेस्ट्रियंस शब्द के बाद एक फुल स्टॉप लगा देना चाहिए। इसी तरह वेट के बाद भी एक फुल स्टॉप लगा देनी चाहिए। तो अब यह साइन होगा caution pedestrians slippery when wet यानी पैदल चलने वाले यात्री सावधानी बरतें। यह रास्ता जब गीला होता है तो फिसलाऊ होता है। यह साइन कहना चाहता है लेट्स ईट ग्रैंडपा यानी चलिए दादाजी खाना खाते हैं। लेकिन इस साइन में कोई भी कॉमा यानी अल्प विराम नहीं है। तो यह साइन हो गया लेट्स ईट ग्रैंडपा यानी चलो दादाजी को खाते हैं। इस साइन को ठीक करने के लिए ईट शब्द के बाद एक कॉमा लगाए तो यह बन जाएगा लेट्स ईट ग्रैंडपा दादाजी चलिए खाना खाते हैं। अब हम ऐसे साइन बोर्ड्स देखेंगे जिसमें स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं।
इस साइन में टेक्नोलॉजी की स्पेलिंग गलत है। Tech no law G T E C H N O L O G Y tech no law जी। यह संकेत कह रहा है you will gain admiration from your peers, यानी आपको अपने साथियों से वाह वाह मिलेगी। लेकिन इस संकेत में पियर्स की स्पेलिंग रॉन्ग है, तो यह बन गया है you will gain admiration from your pears. Pears, P E A R S, pears का मतलब होता है नाशपाती, एक फल। लेकिन यहाँ पर पियर्स की स्पेलिंग होनी चाहिए P E E R S, peers यानी साथी। यह साइन कह रहा है quiet please, exams in progress. Quite, Q U I T E, quite का मतलब होता है काफ़ी अच्छी तरह से, जैसे कि it is quite warm today, आज काफ़ी गर्मी है। लेकिन यह साइन कहना चाहता है quiet please, exams in progress. Quiet की स्पेलिंग होनी चाहिए Q U I E T, quiet यानी चुप रहें, क्योंकि यहाँ पर एग्जाम्स चल रहे हैं। ये साइन कह रहा है ड्राइव थ्रू एंट्रेंस। इस साइन में एंट्रेंस की स्पेलिंग रॉन्ग है। E N T R A N C E, entrance. यह साइन कह रहा है employees must wash hands before leaving. Living की स्पेलिंग है इस साइन में L I V I N G, इस लिविंग का मतलब होता है जीना। तो कर्मचारियों को जीने के पहले हाथ धोना चाहिए। स्पेलिंग मिस्टेक के कारण यह हो गया है इस साइन का मतलब। लेकिन यह साइन कहना चाहता है employees must wash hands before leaving. Leaving L E A V I N G मतलब जाने से पहले कर्मचारियों को हाथ धोना अनिवार्य है। यह साइन कहना चाहता है प्लीज़ ड्राइव सेफली यानी सुरक्षित रूप से गाड़ी चलाएँ। सेफली की स्पेलिंग होती है S A F E L Y लेकिन इस साइन में सेफली की जगह सेफ्टी इस्तेमाल किया गया है। सेफ्टी का मतलब होता है सुरक्षा। यह साइन कहना चाहता है नो अनऑथराइज्ड पार्किंग यानी कि यहाँ पर आप वो गाड़ियाँ नहीं पार्क कर सकते जिन्हें पहले से अनुमति नहीं मिली है। लेकिन इस साइन में अनऑथराइज्ड की स्पेलिंग गलत है। Unauthorized U N A U T H O R I S E D unauthorized unauthorized. यह साइन कह रहा है if door doesn't close properly giggle the doorknob. Giggle G I G G L E giggle का मतलब होता है खिसियाना या हंसना। तो इस साइन का मतलब हुआ, अगर दरवाज़ा ठीक से बंद न हो तो दरवाजे की कुंडी को हंसाएँ। दरवाजे की कुंडी तो हंस नहीं सकती। तो यहाँ पर गिगल शब्द की स्पेलिंग रॉन्ग है। यहाँ पर गिगल की जगह जिगल होना चाहिए। J I G G L E jiggle का मतलब है हल्के हल्के हिलाना।
अब ये साइन पढ़ा जाएगा if door doesn't close properly jiggle the door knob अगर दरवाज़ा ठीक से बंद न हो तो दरवाजे की कुंडी को हल्के हल्के हिलाएँ। यहाँ पर गौर कीजिए कि ज यानी जे और ग यानी जी, जिगल गिगल। यह साइन कह रहा है प्लीज़ यूज़ टंग और tissue paper when making your selection. Thank you. Tongue T O N G U E tongue का मतलब होता है जीभ। तो इस साइन का मतलब हो गया कि आप अपने ब्रेड को चुनने के लिए अपनी जीभ या टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करें। अब मुझे नहीं लगता कि हम अपनी ब्रेड जीभ इस्तेमाल करके चुनेंगे। तो इस साइन को ठीक करने के लिए टंग की जगह हमें टोंग्स शब्द का इस्तेमाल करना चाहिए। Tongs T O N G S tongs यानी चिमटा। प्लीज़ यूज़ टोंग्स और tissue paper when making your selection यानी कि ब्रेड को चुनने के लिए चिमटे या टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करें। यह साइन कह रहा है over ten billion severed severed S E V E R E D severed का मतलब होता है काट कर अलग कर देना। तो इस साइन का मतलब हो गया कि मैकडॉनल्ड्स ने 10 बिलियन लोगों से ज़्यादा लोगों को काट कर अलग कर दिया। यह तो गलत हो गया। इस साइन को ठीक करने के लिए सिवियर्ड शब्द की जगह सर्व्ड का इस्तेमाल करें। Over ten billion served S E R V E D served का मतलब होता है खाना परोसा गया। सो 10 बिलियन लोगों से ज़्यादा लोगों को इन्होंने खाना खिलाया।
अंग्रेज़ी में कभी-कभी दो या कभी तीन शब्द ऐसे होते हैं जिनका उच्चारण समान है, लेकिन उनकी स्पेलिंग और उनका मतलब अलग है। तो आइए हम कुछ ऐसे साइंस देखते हैं जहाँ पर इन शब्दों को लेकर गलतियाँ की गई हों। यह साइन कह रहा है violators will be towed and fined fifty dollars. मतलब नियम भंग करने वालों को हम ले जाएँगे और पचास डॉलर ढूंढो। फाइंड, एफ I N D. इस फाइंड का मतलब होता है खोजना, ढूंढना। यह साइन कहना चाहता है कि हम नियम भंग करने वालों को ले जाएँगे और उनको पचास डॉलर जुर्माना देना पड़ेगा। तो इस साइन को ठीक करने के लिए हमें F I N D find की जगह F I N E D find लगाना चाहिए। आप देखेंगे कि F I N D find और F I N E D find दोनों का उच्चारण समान है, लेकिन दोनों का मतलब और स्पेलिंग अलग है। यह साइन कह रहा है employees must wash their hands before returning to work. सबसे पहले एम्प्लॉइज शब्द में अपोस्ट्रोफी लगी हुई है। अगर अपोस्ट्रोफी का इस्तेमाल करेंगे तो एम्प्लॉइज हो गया कर्मचारियों का। तो इस शब्द को ठीक करने के लिए हमें इस शब्द से अपोस्ट्रोफी हटा देनी चाहिए। फिर हो जाएगा कर्मचारियों को must wash their hands before returning to work. कर्मचारियों को वापस काम में जाने के पहले हाथ धोना चाहिए। इस साइन में एक और गलती है, देर. देर की स्पेलिंग है इस साइन में T H E R E. इस देर का मतलब होता है वहाँ। सो अब इस साइन का मतलब हो गया कर्मचारियों को वहाँ हाथ धोना चाहिए काम पे जाने के पहले।
हमें यूज़ करना है T H E I R their क्योंकि यह साइन कहना चाहता है कर्मचारियों को अपना हाथ धोना चाहिए वापस काम पे जाने के पहले। Their T H E I R यानी उनका अपना और T H E R E there यानी दिशा, यहाँ, वहाँ। There T H E I R their T H E R E दोनों का उच्चारण समान है, लेकिन उनकी स्पेलिंग और उनका मतलब अलग है। यह साइन कह रहा है thank you for your patience. Patience की स्पेलिंग है इस साइन में P A T I E N T S. इस स्पेलिंग पेशेंस का मतलब है मरीज। यह साइन कहना चाहता है thank you for your patience. हम आपको आपके धीरज के लिए धन्यवाद करते हैं। तो पेशेंस की स्पेलिंग होनी चाहिए P A T I E N C E patience यानी धीरज। यह साइन कह रहा है माइक्स हेयर स्टाइल्स। माइक्स इस शब्द में बिना अपोस्ट्रोफी के इस शब्द का मतलब हो गया बहुत सारे माइक्स। यह साइन कहना चाहता है कि यह दुकान माइक की है, इसलिए इस साइन को ठीक करने के लिए हम माइक शब्द के बाद और एस के पहले अपोस्ट्रोफी लगाएंगे। इससे हो जाएगा माइक का, यानी यह दुकान माइक की है। दूसरी गलती इस साइन में जो है हेयर स्टाइल्स। हेयर शब्द का स्पेलिंग जो इस साइन में इस्तेमाल किया गया है वो है H A R E hare यानी खरगोश।
इस साइन को ठीक करने के लिए हमें हेयर की spelling H A I R hair का इस्तेमाल करना चाहिए। H A I R hair का मतलब होता है केश, हेयर स्टाइल्स, अलग अलग केशों के स्टाइल्स। यह साइन कह रहा है your gifts make a difference. Your gifts, your, Y O U apostrophe R E. इस शब्द का मतलब है आप हो, your gifts यानी आप उपहार हो। लेकिन यह साइन कहना चाहता है your gifts make a difference यानी आपका उपहार हमारी ज़िंदगी में फ़र्क ला रहा है। इस you are का स्पेलिंग होना चाहिए Y O U R, your, your gift, आपका उपहार। Too, T O O two, इसका मतलब है बहुत या अधिक मात्रा में। टी ओ ओ टू, जैसे कि यू आर टू गुड, आप बहुत अच्छे हैं। टी ओ टू, इसका मतलब है की ओर, के प्रति, तक, जैसे कि I am going to market, मैं मार्केट की ओर जा रहा हूँ। टी डब्ल्यू ओ टू यानी दो। तो इस शब्द टू की ये तीन शब्द हैं जिनके उच्चारण समान है, लेकिन उनकी स्पेलिंग और मतलब अलग-अलग हैं। इस साइन में if you don't like the price too bad, यह साइन कहना चाहता है कि अगर आपको कीमत पसंद नहीं है तो बहुत खराब बात है। लेकिन यहाँ पर टी ओ टू का इस्तेमाल किया गया है, टू बैड यानी खराब की ओर। इस साइन को ठीक करने के लिए हमें टी ओ ओ टू शब्द का इस्तेमाल करना चाहिए। तब इसका मतलब होगा अगर आपको कीमत पसंद नहीं है तो बहुत खराब बात है। If you don't like the price, too bad.
यह साइन कह रहा है प्राइवेट कस्टमर पार्किंग ओनली, यानी यहाँ पर उन्हीं गाड़ियों को पार्क करने की अनुमति है जो हमारे निजी ग्राहक हैं। All others will be towed. यहाँ पर जो टोड की स्पेलिंग इस्तेमाल की गई है वो है टी ओ ए डी। इस टोड का मतलब होता है मेढक, यानी इसका मतलब हो गया बाकी सब मेढक होंगे। यह साइन कहना चाहता है all others will be towed, यानी बाकी सारी गाड़ियाँ को हम उठाकर ले जाएँगे। तो इस साइन को ठीक करने के लिए हमें टोड की spelling T O W E D का इस्तेमाल करना चाहिए। तो यहाँ पर ध्यान दें, दोनों शब्द का उच्चारण समान है, समान है। टी ओ ए डी टोड यानी मेढक, T O W E D यानी उठा कर ले गए। इस साइन में बाय शब्द पर ध्यान दें। बी वाई ई बाय का मतलब है अलविदा, नमस्कार। तो इस साइन का मतलब हो गया वी बाय यूज्ड कार्स, हम पुरानी इस्तेमाल की गई गाड़ियों को बाय कहते हैं। यह साइन कहना चाहता है वी बाय यूज्ड कार्स, यानी हम पुरानी गाड़ियों को खरीदते हैं। सो, यहाँ पर बाय की स्पेलिंग होनी चाहिए बी यू वाई बाय। इस साइन में फेयर शब्द पर ध्यान दें। F A R E fare यानी किराया, एफ ए आई आर यानी निष्पक्ष। यह साइन कह रहा है it isn't fair that people जज अदर पीपल, यानी वो कहना चाहता है कि यह सही नहीं है कि लोग दूसरे लोगों के बारे में धारणा बनाते हैं। लेकिन जो फेयर शब्द का इस्तेमाल यहाँ पर किया गया है एफ ए आर ई, वो हो गया किराया। और यह शब्द इस साइन में नहीं जाता। तो इस साइन को ठीक करने के लिए हमें फेयर की स्पेलिंग करनी चाहिए F A I R. It isn't fair that people जज अदर पीपल. यह सही नहीं है कि लोग दूसरे लोगों के बारे में धारणा बनाते हैं। यह साइन कह रहा है ग्रेट हेल्प वांटेड। यह कहना चाहता है कि उसे अधिक से अधिक मदद की ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पर ग्रेट की जो स्पेलिंग है वो है जी आर ए टी ई। इस ग्रेट का मतलब होता है कोई चीज़ को पीसना। इस साइन में ग्रेट की स्पेलिंग होनी चाहिए G R E A T, great, अधिक से अधिक, महान। सो यहाँ पर great help wanted, G R E A T, great, अधिक से अधिक मदद की ज़रूरत है।